Hello guys, welcome to our channel join MNS Academy. आज के वीडियो में हम synonyms के पार्ट टू करने वाले हैं। पार्ट वन हमने पहले ही कर चुका है जिसमें हमने फिफ्टी क्वेश्चंस किए थे इन द एमसीक्यू फॉर्म। उसी तरीके से हम इस वीडियो में भी करेंगे फिफ्टी क्वेश्चंस। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो इस वीडियो ख़त्म होने के बाद पार्ट वन जाकर देख लो, या अभी पहले पार्ट वन देख के आ जाओ फिर पार्ट टू देखना, ठीक है, आपकी मर्ज़ी है। जैसे पिछले बार किया था मैंने इसमें भी सेंटेंस फॉर्म में ही लिया है ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग में बेटर हो। और चार ऑप्शंस है, आपको उसका करेक्ट ऑप्शन जो लग रहा है वो आपको चूज़ करके लिखना है, या तो लाइव चैट बॉक्स में या तो अपनी नोटबुक में। आप जहाँ पे भी लिखना कंफर्टेबल समझते हो वहाँ पे लिखो और मेरे साथ ट्राई करो, बिकॉज इसमें आंसर नहीं लिखा, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, इसलिए मैंने आपको इस टेस्ट के फॉर्म में दिया है। पहला क्वेश्चन है, friends have always deplored my unsociable nature. उसके जो दोस्त हैं उसने उन्होंने हमेशा डिप्लोर किया है उसका जो अनसोशेबल नेचर है उसको। यहाँ पे हमें डिप्लोर जो वर्ड है इसका मीनिंग बताना है क्या होना चाहिए। डिप्राइव्ड, इम्प्लोर्ड, डिनाइड या लास्ट ऑप्शन है रिग्रेटेड। इसका करेक्ट आंसर आपको क्या लग रहा है वो लिखो। सो, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, ठीक है, रिग्रेटेड। डिप्लोर जो मतलब होता है इसका मतलब होता है सॉरो या डिसअप्रूवल, ठीक है, तो सॉरो से एक तरीके से ये वर्ड आ रहा है। डिनाइड मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को आप मना कर देते हो तो डिनाइड वर्ड आता है। डिप्राइव्ड क्या होता है, कोई चीज़ आपके पास नहीं है तो वो चीज़ हो जाती है कि इस चीज़ से हम डिप्राइव्ड हैं। नेक्स्ट है, people fear him because of his vindictive nature. लोग उससे डरते हैं उसके विंडेक्टिव नेचर की वजह से। विंडेक्टिव मतलब क्या हुआ, वॉयलेंट, क्रूअल, रिवेंजफुल या इरिटेबल। तो विंडेक्टिव जो वर्ड है इसका मतलब होता है डिफेंड करना या जस्टिफाई करना। ऑप्शन सी करेक्ट है, रिवेंजफुल। तो जो वैसा पर्सन इसका नेचर कैसा है वो किसी को जस्टिफाई करेगा, तो कुछ हो गया तो वो रिवेंज लेने जाएगा, ठीक है, किसी के साथ मान लो कुछ हो गया तो वो बोलेगा इसको जस्टिफाई करना है मुझे, तो वो रिवेंज लेने जाएगा। इस हिसाब से इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, modern man is pragmatic in his dealing. यहाँ पे वर्ड हमें दिया है प्रेग्मेटिक। प्रेग्मेटिक का मतलब आपको बताना है, प्रैक्टिकल, प्लेफुल, कैजुअल या क्लेवर। तो प्रेग्मेटिक का मतलब ही होता है प्रैक्टिकल, तो ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, the queen was aware of insolent behaviour of lord. जो क्वीन थी वो अवेयर थी जो लॉर्ड्स हैं उनके इंसोलेंट बिहेवियर्स के बारे में। इंसोलेंट का मतलब यहाँ पे क्या है, वॉयलेंट, पोलाइट, इंसल्टिंग या फ्रिवोलस।
इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, इंसल्टिंग। इंसॉलेंट का एक और मीनिंग होता है बैंकरप्ट होना, ठीक है। नेक्स्ट है fifth, he become known as implacable foe of fundamentalism. तो यहाँ पे जो वर्ड है वो है इम्प्लेसेबल, इसका मतलब हमें बताना है। रेंटलेस, प्लीजिंग, डेंजरस या करेजियस। तो इम्प्लेसेबल का मतलब होता है इम्पॉसिबल टू प्रिवेंट या स्टॉप, ठीक है। तो वो ऐसा बन गया था, इसको स्टॉप करना या प्रिवेंट करना इम्पॉसिबल हो गया था। तो इस हिसाब से यहाँ पे वर्ड देखो कौन सा मैच कर रहा है। करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, ठीक है, रेंटलेस। नेक्स्ट है the boy said the pain had abated. Abated मतलब क्या होता है? रिड्यूस्ड, वैनिश, इंक्रीज या स्टेबलाइज्ड। बच्चे ने बोला, लड़के ने बोला कि उसका जो दर्द है वो अब अबेट हो चुका है। क्या होना चाहिए? अबेट मतलब होता है to put an end to. So इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, रिड्यूस। नेक्स्ट है he was the court appointed lawyer for 56 indigent defendant. Court की तरफ से उसको लॉयर अपॉइंट किया था 56 इंडिजेंट डिफेंडेंट्स के लिए। इंडिजेंट मतलब क्या होता है? इंडियन मैन, पुअर, गिल्टी या अनटायर्ड। तो इंडिजेंट मतलब होता है पुअर, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। स्पेशली ऐसे पुअर जिनके पास मनी नहीं होती, लैक ऑफ मनी है जिसके पास, वैसे लोग को इंडिजेंट बोला जाता है। नेक्स्ट है please do not give any more flimsy pretext for not having done the work. Flimsy का मतलब बताना है, क्वेश्चन में बोला है प्लीज़ और ऐसे रीजंस या मत दो अपने काम ना करने के लिए, फ्लिम्जी रीजंस मत दो, ठीक है। तो फ्लिम्जी रीजंस क्या होता है? वीक, स्ट्रॉन्ग, जस्टिफाई या इम्पल्सिव। फ्लिम्जी मतलब होता है वीक, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो गया। इल फाउंड मतलब कुछ ऐसे झूठा सा जो बिन मतलब का आप रीज़न देते हो उसको बोलते हैं। नेक्स्ट है his behaviour evoked punishment. Evoked मतलब क्या होता है? एस्केप्ड, कॉल फॉर, प्रोड्यूस्ड या समन। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, कॉल फॉर, ठीक है। इवोक मतलब होता है टू कॉल आउट या टू कॉल फॉर, ठीक है, खुद बुलावा देना, मतलब आप जानबूझ के कुछ ऐसा काम कर रहे हो जिससे आपको पता ही है कि आपको पनिशमेंट मिलने वाली है। अगला है sympathetic criticism has a salutary effect. Salutary मतलब क्या है? ऑप्शंस देखते हैं, प्रीमेच्योर, टेरिबल, डिजास्टरस या बेनिफिशियल।
मतलब आप क्रिटिसाइज कर रहे हो किसी को लेकिन विद अ सिंपथी, तो इसका कैसा इफेक्ट होगा? ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट है, बेनिफिशियल इफेक्ट। ठीक है, सैल्यूटरी मतलब हीलिंग भी होता है, हीलफुल, हीलफुल, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो गया। या इफेक्टिंग इफेक्ट भी बोल सकते हैं, जिसका अच्छा इफेक्ट हो सकता है। ठीक है, इसका नेक्स्ट है his allegiance to party was suspected from very beginning. उसकी जो अलीजेंस थी पार्टी के टुवर्ड्स, उसको बहुत ही स्टार्टिंग से ही उस पर शक था लोगों को। हमें यहाँ पे अलीजेंस का मतलब बताना है, अलीजेंस का सिनोनिम बताना है। सर्विलिटी, ऑबिडियंस, लॉयल्टी या पैसिविटी। अलीजेंस मतलब होता है लॉयल्टी टू सम कर्स या फिडिलिटी। ठीक है, तो इस हिसाब से ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, लॉयल्टी। नेक्स्ट है the song had a soporific effect on the child. Soporific मतलब क्या होता है? वो गाना सुनकर बच्चे के ऊपर एक स्पोरिफिक इफेक्ट हुआ। सूदिंग, टेरिफिक, सुप्रीम या स्लीप इंड्यूसिंग। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है, स्पोरिफिक मतलब होता है समथिंग दैट इंड्यूस्ड स्लीप, कुछ ऐसा चीज़ जिसको जैसे आप कभी-कभी रीडिंग करते हैं, रीडिंग करके काफ़ी लोगों को नींद आती है, बच्चों को हम लोरी सुनाते हैं, ठीक है, वो सुन के उनको नींद आती है, तो वो सॉन्ग लोरी ही बोल सकते हैं एक तरीके से। उसने चाइल्ड के ऊपर कैसा इफेक्ट किया? Something that induced sleep. Next one is the youth was befogged when he was interrogating loudly by the police inspector. Befogged का मतलब हमें बताना है। जो यूथ था वो बहुत ही बिफॉग्ड हो गया था जब पुलिस ने उसको इंटरोगेट करना स्टार्ट किया। इंटरोगेट मतलब क्या? क्वेश्चनिंग करना स्टार्ट किया। टेरिफिक, पैनिकिंग, सरप्राइज्ड या पजल्ड। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, पजल्ड। नेक्स्ट है question number 14, I envied her for her different outlook. तो यहाँ पे इन्वेड जो वर्ड है इसका मीनिंग बताना है हमें। क्रिटिसाइज्ड, रिबक्ड, डिसलाइक या अप्रिशिएटेड। उसके अलग तरीके के लुक को क्या किया? ये जो वर्ड है इनवे, इसका मतलब होता है टू कंप्लेन, ठीक है, टू कंप्लेन लाउडली। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, क्रिटिसाइज करना या डिसलाइक करना। ठीक है, डिसलाइक हम मन में भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है उसको बता रहे, लेकिन जब क्रिटिसाइज कर रहे हैं हम ओपनली बोलते हैं उसको, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है हैबिट्स आर इनोकुलस। इनोकुलस मतलब क्या होता है? यूजफुल, इंजीरियस, कॉजिंग नो हार्म या बैड।
इनोकुलस मतलब होता है हार्मलेस या नॉन टॉक्सिक, तो उस हिसाब से करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, causing no harm. जो भी उसकी हैबिट्स है वो ऐसी है जिससे कोई उसका बुरा नहीं होने वाला है। नेक्स्ट है sixteenth, the priest pronounced benediction. Benediction का मतलब बताना है हमें। गुड विशेस, ब्लेसिंग, पनिशमेंट या एप्रिसिएशन। प्रीस्ट मतलब क्या होता है? पंडित, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, ब्लेसिंग्स। अगला है seventeenth, the newspaper reports was mendacious. Mendacious मतलब क्या होता है? मिसचीफ, ट्रुथफुल, प्रोवोकेटिव या फॉल्स। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, मेंडेशियस मतलब होता है लाइंग, अनट्रुथफुल या डिसऑनेस्ट, ठीक है, तो उस हिसाब से डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला है a person who equivocates should not be rely upon. Equivocates मतलब क्या होता है? Deceives other, tell lies, give misleading statements या फ्लैटर्स। कोई ऐसा पर्सन जो इक्विवोकेट करता है उस पर हमें रिलाई नहीं करना चाहिए। तो जो फॉल्स इन्फॉर्मेशन या स्टेटमेंट देता है वैसे पर्सन पे हमें रिलाई नहीं करना चाहिए। तो इक्विवोकेट मतलब होता है गिव्स मिसलीडिंग स्टेटमेंट्स। अगला है the volcano on the island was dormant. Dormant मतलब क्या होता है? आइलैंड पे जो वॉल्केनो था वो डॉर्मेंट था। कोल्ड, इनएक्टिव, डेंजरस या ओल्ड। तो डॉर्मेंट मतलब होता है इनएक्टिव, ठीक है। डॉर्मेंट फेज में जो प्लांट्स वगैरह चल जाते हैं, मतलब इनएक्टिव फेज में चल जाते हैं, वहाँ से भी आपको ये वर्ड कनेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट है the government should proscribed that sort of literature. Proscribed का क्या मतलब है? गवर्नमेंट को वैसे लिटरेचर को प्रोस्क्राइब करना चाहिए। रस्टिकेट, एक्सकम्युनिकेट, बैन या आउटलॉ। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, बैन। गवर्नमेंट को उस टाइप के लिटरेचर को बैन कर देना चाहिए। बैन के लिए जो एक और वर्ड यूज होता है वो होता है प्रोहिबिट या फॉरबिड, ठीक है। फॉरबिड या प्रोहिबिट, ये दो वर्ड्स भी बैन के लिए यूज होते हैं। नेक्स्ट है it was deplorable that million of people in India are below poverty line. ये बहुत ही डिप्लोरेबल चीज़ है कि इंडिया के जो लोग हैं काफ़ी सारे वो बिलो पॉवर्टी लाइन हैं। हेटफुल, रिग्रेटेबल, अनडिज़ायरेबल या अनप्लीजेंट।
इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी रिग्रेटेबल। नेक्स्ट है the vehicle slow down as they move up the gradient. Gradient का मतलब हमें बताना है, जो व्हीकल है वो स्लो हो गई जैसे ही वो ग्रेडियंट के ऊपर चढ़े। Sharp road, sorry road with sharp bend, bumpy uneven path, slope और इंक्लाइन माउंटेन एरिया। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, स्लोप या इंक्लाइन। आपने देखा ही होगा ऐसे जब ऊपर चढ़ते हैं तो वो व्हीकल जो है स्लो हो जाती है, अगर नीचे जा रहे होते हैं हम तो वो अपने आप ही फास्ट चलने लग जाती है। ऐसा साइकिल के साथ भी होता है, साइकिल तो चलाया ही होगा सबने। नेक्स्ट है we must be proud of our cultural heritage. Heritage का मतलब बताना है हमें। Things we make for our self, thing we have lost, things we have from past, things we do for others. ये वर्ड आपने कितने बार ही सुना होगा। अगर आप इसकी मीनिंग गलत करो तो मैं क्या बोलूँ आपको, जल्दी लिखो। इसका करेक्ट आंसर है option C, things we have from our past. जो हमारे पहले से ही पूर्वज टाइम से ही चली आ रही है वही होती है ना हेरिटेज, हेरिडिटरी। नेक्स्ट है sin is a soul calamity that a wise man should apprehend. Apprehend का मीनिंग बताना है हमें। गिव अप, डिस्करेज, कॉम्प्रिहेंड या फियर। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, फियर। सिन एक ऐसा चीज़ है, सिन मतलब क्या, कोई पाप करना, जो किसी बुद्धिमान व्यक्ति को इस चीज़ से डरना चाहिए, ठीक है, ऐसा नहीं करना चाहिए उसे। तो डी जो है करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है question number 25, the CM reprimanded the officers for their methods of handling the public affair. Reprimanded का मतलब बताना है, सीएम ने ऑफिसर्स को पब्लिकली, पब्लिक मेथड्स को हैंडल करने के लिए रिप्रीमेंड किया। क्या किया? एडल्टेड, स्कोल्ड, सर्वली डिसअप्रूव फॉर या सस्पेंडेड। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, स्कोल्ड सिवियरली, मतलब बहुत ज़्यादा डांटा। जिस तरीके से उन्होंने हैंडल किया पब्लिक को, उस चीज़ों के लिए उन्हें काफ़ी ज़्यादा डांटा सीएम ने। ओके सो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे आपको काफ़ी सारा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, पीडीएफ के फॉर्म में, क्विज के फॉर्म में एंड हैंड रिटन नोट्स, बहुत कुछ मिल जाएगा। आप हमारा इंस्टाग्राम पेज भी ज्वाइन कर सकते हो। MNS से रिलेटेड कोई भी न्यू अपडेट आती है तो वहाँ पे पोस्ट हो जाती है। प्लस अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। अगर आप MNS एस्पिरेंट हो तो ये चैनल आपके लिए बहुत यूज़फुल होने वाला है। प्लस नीचे लिंक्स दी हुई है, mock test अगर किसी को लेना है तो वहाँ से आप mock test भी ले सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स दिए हुए हैं, प्लीज़ उसको चेकआउट भी कर लेना। ओके, नेक्स्ट है He is not cut out to be a teacher. Cut out का मतलब क्या होता है? ट्रेंड, सूटेड, सिलेक्टेड या गाइडेड। काफ़ी इजी सा वर्ड है। आंसर है इसका बी, सूटेड। वो ऐसा नहीं है, मतलब टीचर बनने लायक नहीं है, ठीक है। Next is question number 27, his information is not authentic. उसकी इंफॉर्मेशन ऑथेंटिक नहीं है। ये वर्ड आपने काफ़ी बार सुना होगा अपनी डे टू डे लाइफ में भी, ठीक है। रियल, रिलायबल, बिलीवेबल या जेन्युइन। काफ़ी क्लोज ऑप्शंस है ये। वर्ड इजी है लेकिन ऑप्शंस काफ़ी क्लोज हैं। ऐसे क्वेश्चंस में भी काफ़ी बच्चे फंस जाते हैं। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, रिलायबल। अगला है he induced human belong to want things they don't want. वो ऐसा इंड्यूस करता है कि ह्यूमंस जो है वो ऐसी चीज़ें चाहते हैं जो उनको नहीं चाहिए। इन्फ्लुएंसेस, डिक्टेट्स, परसुएट्स, एप्रिशिएट्स। तो इंड्यूस का मतलब क्या होता है? परसुएट। ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। तो बेसिकली सेंटेंस क्या बोलना चाहता है कि जो भी पर्सन है ही, वो लोगों को परसुएट करता है, ठीक है, ऐसी चीज़ें चाहने के लिए जो उनको नहीं चाहिए। नेक्स्ट है after his father's death he become insolvent. This word is repeated I guess. जल्दी से आंसर करो। ये दो बार एग्जाम में आया, मतलब ये वर्ड इंपॉर्टेंट है। रिच, पुअर, बैंकरप्ट या ये नॉन चैलेंट। इसका मतलब होता है बैंकरप्ट। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। Exaggeration of facts would always lead to the confusion. Exaggeration मतलब क्या होता है? सिंप्लीफिकेशन, नेगेटिव, इमेंसिपेशन या एम्प्लीफिकेशन। काफ़ी अच्छा सेंटेंस है ये, आप डे टू डे लाइफ में भी इसको देख सकते हो। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, एम्प्लीफिकेशन। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा अगर आपके पास हद से ज़्यादा फैक्ट्स या इन्फॉर्मेशन है उसकी वजह से भी कन्फ्यूज़न हो जाता है। अभी खुद मैंने काफ़ी बच्चों को देखा है, पहले कुछ बच्चे बोल रहे थे हमारे पास स्टडी मटेरियल नहीं है, अभी उनको इतना सारा स्टडी मटेरियल मिल रहा है, कहीं से भी मिल जा रहा है, तो वो सारा क्या करते हैं ले लेके रख लेते हैं एंड देन बाद में कंफ्यूज होकर बैठते हैं कि पढ़ना कहाँ से है। ठीक है, तो आप वहीं से लो जो रिलायबल आपको लगे और वहीं से लेके पढ़ो। दस जगह से दस चीज़ें लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। बाद में वो क्या होगा, आपको कन्फ्यूजन ही होगा कि मैं कहाँ से पढ़ूँ कहाँ से ना पढ़ूँ। नेक्स्ट है 31, the enormity of population problem is irksome. Enormity का मीनिंग आपको बताना है, इंटेंसिटी, वास्टनेस, क्रुएलिटी या फ्रेजिलिटी।
इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी वास्टनेस। जो पॉपुलेशन की प्रॉब्लम है वो काफ़ी बड़ी है, एनॉर्मस मतलब बड़ा होता है ना, वहीं से आप ये वर्ड भी ले सकते थे वास्ट। नेक्स्ट है question number 32, the convict's ingenuous explanation brought tear to tear in every eyes. Ingenuous का आपको मीनिंग बताना है, कैंडिड, सीक्रेट, इनसिंसियर या कंसिस्टेंट। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए कैंडिड। कैंडिड मतलब होता है फ्रैंक, जो हुआ उसके साथ उसने वैसे के वैसे बताया, ठीक है। काफ़ी सारे केसेस में देखा होगा आपने, आप सुनते हो कि उनके साथ क्या क्या हुआ तो उसके एक्सप्लेनेशन सुन के आपके आंखों में आंसू आ जाते हैं। अभी क-, काफ़ी जो ये पॉलिटिकल रीज़न चल रहा है, आप देख रहे हो किसी को भी मार दिया जा रहा है, किसी की भी मम्मी को मार दिया जा रहा है जस्ट बिकॉज वो किसी पर्टिकुलर पार्टी को सपोर्ट कर रहा है, वो सुन के आपके आंखों में आंसू आ जाते हैं ना, तो वही चीज़ है ये। नेक्स्ट है question number 33, he is an indefatigable worker. आपको इसका मतलब बताना है, टायर्ड, टायर्डलेस, ब्रेव या स्किलफुल। करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन बी टायर्डलेस, ठीक है। वो कैसा वर्कर है, वो कभी थकता नहीं है। यहाँ से देखो ना फटीग वर्ड आ रहा है ना उसी से, लेकिन यहाँ पे इन लगा है तो फटीग नहीं होता, थकता नहीं है। नेक्स्ट है 34, she was completely engrossed in her work. Engrossed का मीनिंग आपको बताना है, डिस्टर्ब्ड, एब्जॉर्ब्स, फटीग या सक्सेसफुल। ये भी काफ़ी इजी वर्ड है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी एब्जॉर्ब्ड। वो अपने ही वर्क में बहुत ही खोई हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट है ही वॉज चेस्मैटिक लीडर। तो कैसा लीडर था? Exceptionally fantasising, particularly popular, completely pleasant, strangely haunting. इसका करेक्ट आंसर होगा option A exceptionally fascinating. Next है she thought that running into her old friend was a stroke of fate. उसने सोचा कि अपनी ओल्ड फ्रेंड में रनिंग इनटू क्या उसके अंदर घुस गई, रन कर गई, नहीं, ये एक फ्रेज है रनिंग इनटू। अपनी पुरानी फ्रेंड से मिली वो एक स्ट्रोक ऑफ फेट था। रनिंग इनटू का मीनिंग हमें बताना है, meeting by chance, colliding, travelling with, quarrelling with. जिसने फ्रेजेस नहीं पढ़े होंगे वो कोलाइडिंग करके आएगा पक्का। इसका करेक्ट आंसर होगा option A meeting by chance. Next है he was very obliging by nature. Obliging मतलब क्या है? हेल्पफुल, नाइस, थॉटफुल या कंपेलिंग।
इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए हेल्पफुल। नेक्स्ट है we should not allow adversity to discourage us. हमें एडवर्सिटी को अलाउ नहीं करना चाहिए खुद को डिस्करेज करने के लिए। एडवर्सिटी मतलब क्या है? Poverty, darkness, time of trouble, unfriendly criticism. इसका करेक्ट आंसर है option C time of trouble. सबकी लाइफ में प्रॉब्लम आती है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि किसी की लाइफ में प्रॉब्लम नहीं आती किस और कोई हमेशा ही खुश रहता है। तो हमें वैसे टाइम पे कभी डिस्करेज नहीं होना चाहिए, हार नहीं माननी चाहिए, हम जो भी कोशिश कर रहे हैं हमें करते रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा सेंटेंस है ये, ठीक है, पढ़ो समझो अब समझ आएगा। It is the difficulty और scarcity of the thing that make it precious. So ये जो वर्ड है स्कैरिसिटी, पहले इसका मीनिंग देखते हैं फिर मैं आपको सेंटेंस बताऊंगी, ठीक है। पॉवर्टी, एब्सेंस, इनसफिशिएंट या डिसअपेयरेंस। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी इनसफिशिएंट, ठीक है। तो कोई चीज़ डिफ़िकल्ट होती है या इनसफिशिएंट होती है, वही चीज़ उसे प्रीशियस बनाती है। मैं एक एग्जांपल देना चाहती हूँ और मैंने देखा ये पिछले साल से काफ़ी बच्चे रिलेट भी कर पाएंगे इससे जो mns के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं पिछले साल से। पिछले साल हमारे पास ज़्यादा कंटेंट या मटेरियल नहीं हुआ करता था, ठीक है। तो हमें जो भी जहाँ से मिलता था हम उसको बहुत ही, अ, रिस्पेक्ट करते थे उस चीज़ की, जो भी हमें प्रोवाइड करता था उसकी भी हम काफ़ी रिस्पेक्ट करते थे। लेकिन इस ईयर मैं गर्ल्स को देख रही हूँ, स्पेशली ग्रुप्स में, जो बच्चे ग्रुप में हैं उन्होंने नोटिस किया होगा, मैंने बोला नहीं है कभी, बट अच्छा नहीं लगता आप लोग ऐसे करते हो। आपको इतना सारा कंटेंट दिया जाता है, आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं सामने से कोई, और आप लोग उनकी तरफ एक थैंकफुलनेस भी शो नहीं करते हो, ठीक है। तो अगर यही चीज़ आपको नहीं मिलने लगेगी तब आपको समझ आएगा कि वो चीज़ कितनी प्रेशियस थी। बट अभी आपको सब कुछ मिल रहा है, मतलब हम सब कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आपको लगता है ये सब वेस्ट है। वैसे एक छोटी सी बात थी जो मुझे बोलनी भी थी और ये सेंटेंस देख के मेरे को एकदम से दिमाग में वही आ गया, इसलिए मैंने बोला। स्पेशली जो बच्चे इस ईयर प्रिपेयर कर रहे हैं उनको इस चीज़ की इंपॉर्टेंस समझ नहीं आती है। एंड ऐसी गर्ल्स काफ़ी मिसबिहेव भी करती हैं बिकॉज उनको पता नहीं है ना ये कंटेंट कहाँ से आ रहा है। यही सब चीज़ें अगर हम लोग आपको स्टॉप कर दे देना तब आपको समझ आएगा इसका इंपॉर्टेंस, क्योंकि तब उसकी इनसफिशिएंसी हो जाएगी, है ना। मैं ये सब बोलती नहीं हूँ कभी, लेकिन कभी-कभी आप लोग बहुत ज़्यादा ही कर देते हो। तो अगर आपको रिस्पेक्ट करना नहीं आता किसी की तो आप आर्मी के बारे में तो बिल्कुल मत सोचो, ठीक है। बहुत ब्लंट एडवाइस दूंगी मैं आपको। एंड येस, अगर आपको बुरा लगा तो sorry from my side. Now let's move to next question. She is pretty insipid young lady. यहाँ पे हमें इंसिपिड का मतलब बताना है, क्लेवर, लेजी, डल या लीन। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी डल।
तो काफ़ी डल यंग लेडी थी। नेक्स्ट है her condition deteriorated day by day. Deteriorated का मतलब क्या है? उसकी कंडीशन दिन पे दिन ख़राब हो रही है, हिंदी में बोलूँ तो। Went bad, grew bad, sorry worse, went down या ग्रू बैड। करेक्ट आंसर होगा बी, ग्रू वर्स। ठीक है, दिन पे दिन ख़राब होते जा रही है उसकी कंडीशन। नेक्स्ट है monumentous changes are taking place in the social and economical life of India. Monumentous changes हो रहे हैं सोशल और इकोनॉमिकल लाइफ में इंडिया के। मोनुमेंटस मतलब क्या है? नोटीरियस, मोमेंट्री, ऑफिशियल या एनॉर्मस। जल्दी लिखो। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, एनॉर्मस। ठीक है, नोटीरियस मतलब तो कुछ शैतानी या कोई बैड थिंग को बोलते हैं। ठीक है, मोमेंट्री मतलब आपको कुछ ऐसा मोमेंट जो याद रहे। ऑफिशियल, ऑफिशियल चेंजेस तो होते ही रहते हैं। मोनुमेंटस मतलब कुछ बड़ा सा चेंज। नेक्स्ट है question number 43, it is difficult to discern the sample on the slide without adjusting the microscope. Discern मतलब क्या है? डिस्कार्ड, अरेंज, डिटरमाइन या डिबेट। सो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, डिटरमाइन। बिना एडजस्ट किए माइक्रोस्कोप को आप कैसे कुछ चीज़ देखोगे स्लाइड पे? ओके, तो ऑप्शन सी क्या है? करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है your intervention was required. Intervention मतलब क्या होता है? इंटरफेरेंस, इंटरप्शन, डिसरप्शन या कनेक्शन। इसमें भी देखो काफ़ी क्लोज ऑप्शन दिए गए तीनों, कनेक्शन नहीं होगा। करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, इंटरफेरेंस। नेक्स्ट है 45, by 1918 Gandhi ji had established himself as a leader with a unique way of protesting. Unique मतलब क्या है? 1918 तक गांधी जी ने अपने आप को ऐसा लीडर जैसे एस्टेब्लिश कर दिया था जिनका वे ऑफ प्रोटेस्टिंग काफ़ी ही यूनिक है, डिफरेंट, एक्सेप्शनल, एक्सेलेंट या गुड। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। यूनिक मतलब डिफरेंट और एक्सेप्शनल भी होता है, लेकिन यहाँ पे एक्सेप्शनल हम करेक्ट करेंगे। Next is Mark Antony's eulogy of Caesar is finally recorded by Shakespeare in his play. Prayer, honour, praise या डिनाउंसिएशन। यूलॉजी मतलब क्या होता है?
करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, प्रेज। मार्क एंटोनी ने जो सीजर की प्रेज की थी, मतलब तारीफ की थी, प्रेज मतलब होता है तारीफ, ठीक है, वो शेक्सपियर के प्ले में अच्छे से रिकॉर्डेड है। नेक्स्ट है 47, I see crumbling ruins of a proud civilization strewn in strewn like a vast heap of futility. Futility का मतलब क्या है? इररिलेवेंस, एब्सर्डिटी, पॉइंटलेसनेस या डाउनट्रॉडन। इसका मतलब होता है पॉइंटलेस। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 49, दो क्वेश्चन और बचे, जल्दी से करते हैं। Our age is preeminently an age of science. यहाँ पे जो ये वाला एज है इसका मतलब क्या है? एरा, डेट, जनरेशन या, या मूवमेंट। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है, एरा। लास्ट क्वेश्चन है, Europe, America and Japan have taken to the field of science with singular vigorous and activity. तो यहाँ पे सिंगुलर का मीनिंग बताना है, पेक्यूलियर, आउटस्टैंडिंग, फैमिलियर या सिंगल। इसका करेक्ट आंसर है option B, outstanding. So we completed our 50 questions. अब आप मुझे 50 आउट ऑफ आपके कितने आए मुझे कमेंट करके नीचे बताओगे। एंड इस सेशन को प्लीज़ शेयर भी करना, आप लोग शेयर नहीं करते हो। So kindly help me to please share this, subscribe our channel अगर अब, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है, और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर देना। Thanks for watching, see you all in the next video.